हलो फ्रेंट्स, नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सूनन और आज हम बात करेंगे पॉलिसिस्टिक ओवरीज के बारे में पॉलिसिस्टिक ओवरीज जैसा कि नाम से पता चलता है एक ऐसी कंडिशन होती है जिसमें कि ओवरीज में छोटे छोटे सिस्ट हो जाते हैं और सिस्ट होने की वज़ा से ओवरीज का साइज नॉर्मल से काफी ज़्यादा बढ़ जाता है पॉलिसिस्टिक ओवरीज करीबन 20 से 25 परसें महिलाओं में होता है और यह यंग एश की महिलाओं जोकि 15 से लेके 25 या 35 साल की उमर में आती हैं उनमें जादा देखाता है जोकि एक लंबी चलने वाली परिशानी है और इसके साथ बहुत सारे मेटाबॉलिक डिसॉडर्स या शरीत में चलने वाले होर्वोनल बदलाव जुड़े हुए होते हैं और इसके प्रेजेंटेशन में बहुत सारे चीज़ें एक सास असोशेटेड होते हैं जैसे कि वजन बढ़ना, पीरिट्स इर्रेगुलर और कम आना, चेहरे और बोडी पर अननेसेसरी हेर ग्रूथ होना और जो महिला है रेप्रोडक्टिव एज ग्रूप में हैं याने के प्रेगनेसी चाह रहे हैं उनको प्रेगनेसी आने में दिखता आती हैं जिसे कि इन्फर्टिलिटी या पांच पन खा रहते हैं तो आएए जानते हैं पॉलिसस्टिक ओवरीज से जुड़े हुए ऐसी पांच बाते जो कि आपको पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आएए शुरू करते हैं पॉलिसस्टिक ओवरीज जैसे कि मैंने बताया एक कॉमन कंडिशन है और ये लंबी चलने वाली प्राप्लम है और चुकि इसके साथ पीरियर्ट्स और बॉड़ी वेट से जुड़ी परिशानियां देखी जाती हैं तो जिनता होना स्वापाबिक है तो ऐसी कंडिशन में पॉलिसस्टिक ओवरीज जिन महिलाओं को है या जिन यंग गर्स को है उन्हें किन बातों का ध्यान रखना जाहिए सबसे पहली बात कि पॉलिसस्टिक ओवरीज के साथ वजन बढ़ने की प्राप्लम आम तोर बर देखी जाती है तक क्रेबन 40% महिलाओं कि पॉलिसस्टिक ओवरीज से परिशान होती है उनका वजन ज्यादा हो सकता है तो ऐसी कंडिशन में अगर पॉलिसस्टिक ओवरीज की वज़े से वजन जादा है तो उसे महिलाओं एफेक्टिवली अपने डाइट और एक्सराइज द्वारा कंट्रोल कर सकती है यानि कि अगर आपको पॉलिसस्टिक ओवरीज है तो जरूरी नहीं है कि जब तक आपकी पॉलिसस्टिक ओवरीज की प्राब्लम ठीक नहों वजन बढ़ने की प्राब्लम ठीक नहों अगर वजन जादा है तो कोई भी वज़य हो वजन जादा होने की अगर आप डाइट और एक्सेसाइज को रेगलर फॉलो करती रहेंगे तो आप वजन को कंट्रोल कर सकते हैं बहुत बार महिलाएं ये एक्सक्यूज देती हैं कि उनका वजन बढ़ने की वज़े पॉलोसिस्टिक ओवरी है इसकी वज़े से वजन कम नहीं हो सकता लिकिन ऐसा नहीं है पॉलोसिस्टिक ओवरी होने के बावजूद अगर आप अपने एक्सेसाइज और डाइट पर पुरा ध्यान देती हैं तो आप अपने वजन को कर्ट्रोल रख सकते हैं दूसरे बात यंग गर्स उनके पीरिट्स एर्रेगुलर आ रहे हैं ज्यादा दिनों में आ रहे हैं वलोसिस्टिक ओवरी की वज़े से उन्हें हर बार पीरिट्स लाने के लिए दवाया लेने की आवश्यक्तर नहीं होती है यंग गर्स जोकि अभी सेक्स्वली एक्टिव नहीं हैं 15 से लेके 25 साल की उम्र में हैं और पीरिट्स उन्हें इर्रेगुलर आ रहे हैं तो बहुत पार वे पीरिट्स को रेगुलर रखने के लिए दवाया लेना पसंद कर दे हैं जोकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी नही पीरिट्स इर्रेगुलर आ रहे हैं और आप अपने हेल्थ का पुरा ध्यान दे रहे हैं तो पीरिट्स को राने के लिए दवाया लेने की आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि पीरिट्स लाने के लिए जो दवाया दी जाती हैं वो हर्मोन्स होते हैं और उनके थोड़े पहुत side effects शरीर पर होते हैं तो अगर periods irregular आ रहे हैं ज्यादा दिनों में आ रहे हैं लिकिन कोई और problem उसके साथ associated नहीं है तो आपको periods लाने के लिए दवा लेने की आवश्यत्वा नहीं है और जैसा कि मैंने पहले point में बताया कि अगर आप अपने वजन को control रखेंगे तो periods आने की समस्या को आप काफी हद तक regularize कर पाएंगे तीसरा यंग गल्स जोकि polycystic ovaries से परेशान है उनको और कोई दिक्कत नहीं है तो उन्हें polycystic ovaries को ठीक करने के लिए दवाया लेने की ज़रूरत नहीं है दवाया लेने की आवश्यक्ता नहीं है तो polycystic ovaries एक lifestyle disease है लंबी चलने वाली परेशानी है तो इसमें आप एक healthy lifestyle अपना कर दवायों को avoid कर सकते हैं चौती बात यहां पर मैं आपके साथ शेर करना चाहूंगी कि polycystic ovaries में जो महिल आए polycystic ovaries से परिशान है और अगर वो contraception के लिए oral contraceptive pills लेते हैं तो उससे उन्हें दो benefits होते हैं सबसे पहला कि contraceptive pills की वज़े से उनके periods regular आते हैं pregnancy आने के chances नहीं होते हैं दूसरा जभी भी वो contraceptive pills बंद करेंगी और pregnancy plan करेंगी तो pregnancy आने के chances पहले से बहतर होते हैं क्योंकि polycystic ovaries में ovaries को rest देने के लिए contraceptive pills का बहुत अच्छा रोल देखा गया है और जभी भी contraceptive pills बंद किये जाते हैं तो pregnancy आने के chances पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बहतर होते हैं और पाँचवी और आक्री बात जो यहाँ पर मैं आपके साथ share करना जाऊंगी कि polycystic ovary एक लंबी चलने वाली परिशानी है इससे परिशान नहीं होना है अपने lifestyle को बहुत अच्छे से वानच करना है और अगर आप अपने वजन का ध्यान रखेंगे तो polycystic ovary से होने वाले परिशानी जैसे कि शरीर पर होने वाले excess hair growth को आप कंट्रोल कर सकते है और excess hair growth के लिए भी या एकने के लिए आपको दवाईया लेने की बहुत ज़्यादा आवश्यक्त पर नहीं है एकने के लिए आप अच्छी facial cleansing creams यूज कर सकते है exfoliating creams यूज कर सकते है और local treatment यूज कर सकते है बजाए कि आप खाने वाली दवाईया खाए उसी जरीके से facial और body hair के लिए आप trading और plucking जैसे methods यूज कर सकते है या अगर आप थोड़ा permanent result चाहते है तो laser hair reduction के लिए जा सकते है तो polycystic ovary में होने वाले एकने और hirsutism यानि की hair growth के लिए दवाईया लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता है तो इन पांच बातों का ध्यान रखकर polycystic ovary जोकि एक लंबी चलने वाली problem है इसके साथ थोड़े hormonal disorders जूड़े होते है पर इसके लिए दवाईया लेना बहुत ज़्यादा आवशक्ता नहीं है तो polycystic ovary से घबराए नहीं जागरू करहें अपनी सहत का पुरा ध्यान रखे और स्वस्त रहें जैने वाले